हेलो गाइज, असलाम लेकूम, आप सब कैसे हो, आई होप आप सब ठीक होंगे, आज हम बनाने जा रहे हैं, दही भला, चलिए शुरू करते हैं, ये हमने डाल लिए एक काटोरी उड़त की, दुली हुई, और आधा काटोरी लिए हमने मूम की डाल, ये हमने भिगो ली थी प थोड़ा सा हद रख, डालेंगे थोड़ा पानी, इसको पीस लेंगे, ये पीस चुकी है, अब इसे हमें एक बरतन में निकाल लेंगे, इसमें डालेंगे हम आधा चम्मत जीरा, इसको हम फेट लेंगे अच्छे से, 7-8 मिनट तक हमें इसे फेट ना है, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए, ये देखे ऐसे, वाइट हो गया नहीं कलर इसका, ये देखे, अब इसको हम तेल में छोड़ेंगे, तेल गरम हो चुका है, ये देखे, उपर अपना आप ही पल्ट जाएंगे, खुद बेखुद ही पल्टेंगे ये, ये देखे, हो चुके है, अब हम इने निकाल लेंगे, अब हमने ये गुनगुना पानी लिया है, इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, और एक ही चम्मच डालेंगे हम इसमें हींग, इसमें डाल देंगे, हम ये भल लें, दस मिनट के लिए, अच्छे से डुबाना है, ये देखे, दस मिनट के बाद, खुल गए हैं, अब हम इसका पानी चेंज कर लेंगे, दूसरे पानी में डाल देंगे, ठंडे पानी में, मीठी चटनी बनाएंगे, इमली भी हो दी थी हमने, अब इसको हम छान लेंगे, ऐसे एक गुदा हम सारा निकाल लेंगे अच्छे से, यह हम गैस पे चड़ा देंगे, अब इसमें डालेंगे हम आदा चम्मच जीरा, और आधी चम्मच हम डालेंगे, इसके अंदर सोंग, एक चम्मच भरके डालेंगे, डाल मिर्च पाउडर, नमक डालेंगे, स्वाद अनुसार, और डालेंगे सक्कर, आपके पास गुड है तो गुड भी डाल सकते हैं, चीनी है तो चीनी भी डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अबे लेवल है, वही आप डाल सकते हो, गुड से इसका टेस्ट और अच्छा आता है, अब डालेंगे हम सोट, इसको पिसी भी अदरक भी कहते हैं, सूखी अदरक होती है नो उसको पीस रखा है हमने, सोट कहते हैं इसको यह डालेंगे हम कलर रेड कलर इससे इसका कलर अच्छा आएगा चटनी का अब यह देखे बनके तयार है चटनी अब इसमें डालेंगे हम तर्बूज के बीज मगज भी कहते हैं इनको बन चुकी है अब इसको हम ठंडा कर लेंगे अब यह देखे इसको हमने अच्छे से फैट लिया था यह देखे ऐसे स्मूधी हो जेने चाहिए देखे अब बनाके दिखाएंगे हम आपको बल्ला प्लेट में एकदम सोफ्ट बने थे उपड़ से डालेंगे थोड़ा सा नमक एक चुटके डालेंगे लाल मीच पाउडर और भरके डालेंगे दही दही बल्ले हैं तो दही तो जाएगी जाएगी अच्छे से अब डालेंगे मीठी सोउट अब डालेंगे हम गिरीन चटनी धनिये पोदीनी की हरी चटनी उपड़ से डालेंगे भुनावा जीरा काला नमक का मसाला चले डालेंगे हमने लच्छे काट रखे थे अदरक के चकुंदर के लच्छे काट रखे थे हमने कद्दुकस में एक चकुंदर कसली थी उसके लच्छे उपड से डालेंगे अब ये बनके तयार है दही बल्ला ये देखिए आप घर में ही बनाईए आप भी बनाईए अप अपनी फैमिली को खिलाइए हमारे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए